दोस्तों तो कैसे आप लोग मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे जिया दोस्तों आज की इस पीडियो में हम बात करेंगे टाटा IPL 2023 के दसमे मैच के बारे में जिया दोस्तों ये मैच लखनव सूपर जाएंट और संराइजर साधराबाद के बीच खेला जाएगा तो यहां पे हम बात करेंगे इस मैच की छे ग्रैंड लीग की टीमों के बारे में कैसे आप इस मैच की छे ग्रैंड लीग की बहतर से बहतर फैंटसी लॉजिकल टीम बना सकते हैं जिससे कम से कम आपकी एक टीम टॉप 10 में रैंक बन पे जाए और आपको अच्छा खासा पैसा विन करके लाके दे दोस्तों मुझे पता है मेरे जो सब्सक्राइबर्स है उसमें दोस्तों सबसे ज़्यादा सब्सक्राइबर्स ग्रैंड लीग और मेगा ग्रैंड लीग खिलने वाले इसलिए मैं उनके लिए कुछ ही Special लेके आता हूं. ठीक है, मैं जो Tiem है यहां पे बना के लाया हूं, सारी Logical Team हैं. मतलब हर एक एक logic पे एक Team मन मा लिजियों, एक Team आपने बनाई, पहली Team FLAF रही तो दूसरी Team रैंक कर सकती है अमारी यह दूसरी टीम भी फ्लाफ रही तो तीसरी टीम रैंक कर सकती है तीसरी टीम फ्लाफ रही तो चोटी मतलब 6 टीमें मैं जो बताऊंगा लॉजिक पे उसमें से एक ना एक टीम रैंक कर सकती है grand league में top 10 या rank 1 पे जा सकती है अभी तक दोस्तों जो IPL हुआ है जितने match हुए उसमें दोस्तों 3 grand league मेरे logic पे win हो चुकी है जो लोग लगातार मेरी वीडियो देख रहे हैं उनको पता है ठीक है और 2 grand league जिसमें मेरे subscribers मेरे followers win कर चुकी है ठीक है आप अगर पहली बार आए है लेट आए है तो आप लोग क्या करो सभी लोग जुड़ जाओ इस चैनल से क्योंकि यहां पे जिस तरह से grand league की टीमें आपको समझाता हूँ साय दोस्तों पूरे यूटूब पे आपको कोई इस तरह से logical आइक कर दो जो लोग चैनल पे पहली बार आए है अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके विल आइकान को प्रेस कर लो और खास कर अगर grand league और mega grand league खेल रहे हूँ ठीक है fantasy में अगर grand league और mega grand league खेल रहे हैं तो यह लोग खेलने 5-4 में उनमाली यह कम selection वाले प्लेयर में लेकिन वह perform करेंगे क्यों करेंगे मैं बताऊँ भा ठीक है तो उनको आप 3-4 मेंबर में भी यूज कर सकतें तीन में बचार मेंबर पाच मेंबर लीक्स में उनमें ऑच तरफा लगबग सही रहती है 100% तो नहीं लेकिन लगबग सही रहती है तो आपको क्या करना पूरी वीडियो ध्यान से एंड तक देखना है तभी आप सारी चीज़ें समझ पाएंगे सारा लॉजिक समझ पाएंगे ठीक प्लेइबर लीग और टीमें यहांगे सारी चीज़ें आप देख सकते हैं ठीक तो relaxation पहले दोनों टीमों की प्लेइंग् लेवन्ट देख लेते हां जो लोग TG 5 और टीम में बनाकर लाया हूँ यह बेच्ट थीए करना गाले में dog tastes जाएगी बात करते हैं तो यहां पर दोस्तों कन्फ्यूजन है कि क्वेंटन डिकाक आ चुके हैं और कायल मायस तगड़ी पुफार्मेंस दे रहे हैं ओपनिंग ठीक है तो अब यह बात है या तो देखें के साथ क्वेंटन डिकाक ओपनिंग करेंगे या तो डालेक्ट कायल साथ मायस नहीं कहलेंगे या फिर टीम चाहेगी कायल मायस को खिला के और मारका सिट्वाइनिश से वेसे ओपर नहीं करा रही तो हो को नाखे कायल पूरन जिस जया पर खेल रहे हैं अच्या कहलने और यहां पर माक बुठ भी बहुत टगड़ा कर रहे हैं तो यहां पर तो मुझे लग रहा इन दोनों प्लेयर में से कोई एक प्लेयर खेलेगा और कायल मायस अगर खेलेंगे तो तीन नमबर पर खेल सकते हैं तो यह मैं लॉजिक लगाया हूं बाकि दीपकूडा कुनल पांड्या निकलश पूरण आश्वदोनी एस्ठाकूर मार्कबूड रभी जाइंस की तरफ से आगे चलते हैं दूस्तों शुरुआत में पावर प्लेय में आपको आवेश खान बॉलिंग करते दिख जाएंगे यहां पर मैं जैदर उनादकट का नाम इसलिए रखा हूं अगर जैदर उनादकट खेलेंगे तो यह पावर प्लेयर बॉलिंग करते द ठीक है आगे चलते हैं दूस्तों बात करते हैं संराइजर साधरावाद की प्रोबेबली प्लेयंग लेवन को लेके तो यहां पर अभिशेक शर्मा और मयां का गर्वाल आपको ओपनिंग करते दिख जाएंगे राहुल तिर पाथी आपको तीन नंबर पे चार नंबर पे आपको आईदन माकरम पांच नंबर पे हैरी वरूग छे नंबर पे ब्लैंड फ्लिप्स वाशिंग्टर सुंदर भूमनेश्वर को और आदिल रशीद या फिर मार्को एंसन को टीम खिलाएगी बाकी उम्रान मलिक टीनेट राजन यह प्रोबेबली प्लेंग लेवन हो सकत एकस्पेक्टेड बैटिंग ओडर में सनराजर साधरावाद की तरफ से यहां पे भी अगर कोई चेंज होता है अपडेट मिलती है तो मैं अपने टेलिग्राम चैनल पे बता दूँगा लिंक डिस्क्रिप्सन में सभी लोग जाके फटाफट से जोड़ जाना ठीक है और य दूसरी बात है वाशिंग्टन सुन्दर क्वेंटन डिकाग को आउट कर चुके तो यही बात है इसलिए वाशिंग्टन सुन्दर सुरुआत में ओबर लेके आ सकते हैं और राइट आम आफ रेक बॉलर के सामने क्वेंटन डिकाग कहीं न कहीं फच सकते हैं ठीक है इस पि भी हो सकता है कि टीनेट राजन के साथ आपको कोई दूसरा बॉलर डेथ में बॉलिक करते दिखे खासकर चांस यही है कि भूनेश और कुहार ही करेंगे ठीक है यह चलते हैं दोस्तों यहाँ पे कुछ ग्रेंड लीग के लिए पार्टेंड प्लेस जो मैं ग्रेंड लीग के कैप्टन वाइस कैप्टन होगा है मतलब दू जो कैप्टन वाइस कैप्टन होंगे वह इनीच छे प्लेस में से हो सकते हैं आधर मार्क रम का नाम में इस दिए रखता हूं कि कोई यह बॉलिंग बैटिंग दोनों कर सकते हैं सामने लेफ्ट एंडर से क्वेड़न डिकार कालमाज हो सकता राइट आम आप रेक बॉलिंग करते हैं इनको उबर्स मिलें और वीखर्स लेकर जाएं क्वेंटन डिकार अच्छी फार्म चल रही अच्छा करते हैं बहुत तगड़े प्लेरे क्यर राहूल आईपल में हमेसा अच्छा करते हैं दो मैच खेलें अच्छे तरह से कज़ो ही और यह बहुत अच्छा करें ढवी पिछ अघर थोड़ी सी एप्लेजिए बिलाई हैं इसी पीछी इस पीछपर लिह थे लियistht इस पीछलम इच्छा A.D ने दोनों मैचों में अच्छे विकट्स लिए अच्छी जा रहे हैं उम्रान मलिक अगर पेसर्स को थोड़ी सी भी हल्प मिलती है इनके पास गती है और गती से अगर सामने वाले प्लेस वीट होते है तो उम्रान मलिक भी 4-5 विकट्स निकाल सकते है हैरी ब्रूक इनका ये साल बहुत अच्छा जा रहा है बहुत तगड़े प्लेयर है मौका मिलता है तो बड़ी इलिंक खेल सकते है ठीक है तो हैरी ब्रूक के पास बहुत सारे सार्ट है बहुत अच्छा गर सकते हैं यह इतने प्लेयर्स हैं जो ग्रेंड लीग के कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए बहतर हो सकते हैं दोस्तों अगर आप एक बेस्ट फैंटसी एप की तलास में आपको नहीं मिल ला है तो मैं कहूंगा जाके आप बल्लेवाजी एपको डाउनलोड कर सकते हैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा सभी लोग जाके फटाफट से डाउनलोड करने आप डाउनलोड क्यों करना है क्योंकि दोस्तों यहां पे कंपटीशन बहुत कम है अगर आप ग्रैंड लीग यहां पे खेल रहे हैं तो ग्रैंड लीग भी जीतने की बहुत ज्यादा चांस है देखर 49 रुपे में आपको ग्रैंड लीग मिलेगी और वो भी 100% बोनस ही हुज होगा पांच लाग की ग्रैंड लीग छेटी में बना रहे हैं हासानी से यहां पे विन कर सकती क्योंकि कंपटीशन ही नहीं तीन मेंबर चार मेंबर खेल लें मालीजी आप सव कांटेंड जॉइन करने अधर एप पे अगर आप सो में साथ विन करने सेम टीम से यहां पे असी पच लीग फिरी मिलेगी 10 IPL यूज करें बाजीगा टिकट फिरी मिलेगा यह वाला कोड सबसे बाइतर मुझे लगा जितना चाहिए डिपोईट करो यह पी ओ आर्टी ठीक है इस्पोर्ट यह वाला कोड अगर आप यूज करते हैं तो आपको 3% एक्स्ट्रा यह वाला रियल को पूरा पूरा हर एक लीग में उसकर सकते तो यह होगा डिपोईट कोर्स की बात बाकि हमने लिग की भी बात कर दी और यहां पर आपको जो इसमोल लीक्स होती है वह बहुत सब्सक्राइब को खेच सकते हैं और यहां पर दोस्तों जी यह वाला फीचर प्रेडिक्टर का ज यहां पर बहुत सारे questions live चलते रहते जिसमें मैं trade करके आसानी से कमाता तो आप भी अपने opinions को यहां पर trade करके आसानी से कमा सकते हैं बहुत बहतर feature लगा मुझे है बल्लेवाजी का fantasy team की tension मत लेना fantasy team में telegram पे डाल देता हूँ टॉस के बाद तो टेलिग्राम से सब लोग जूड़ जाना और जिसने भी बल्लेवाजी को अभी तक डाउनलोड नहीं किया उसके फोन में बल्लेवाजी नहीं है तो link description में जाओ प्लिक करो बल्लेवाजी आपको डाउनलोड करो और खासकर इस feature का युज एक बार जरूर करके देखना बहुत मजा आएगा चलते हैं दोस्तों बात कर लेते हैं बेश्ट fantasy team के बारे में तो जो हमने fantasy team बना के रखी उसको यहां से देख सकते हमने दोस्तों निकलाज पूर या captain either Markram को किया है vice captain और यह हमारे दोस्तों west captain vice captain की choice है बाकि आप कायल माज को कर सकते हैं ठीक है और मैं कहीं रोटेट करके आदर माकरम को captain को एंटन डिकाग को vice captain कर सकता है और यह दोनों south african player बहुत अच्छी फार्म में दिख रहे हैं तो इन दोनों प्लेस को captain vice captain कहीं कहीं अगर टीम पहले बैटिंग करते हैं तो के लाहूल captain markwood vice captain इस तरह से हम बना सकते हैं यह भी आपके पास absence है इस मौन लीग के ठीक है आप चलते हैं डारेक्ट ग्रैंड लीग की बात करते हैं क्योंकि ग्रैंड लीग के लिए ही सारे लोग मुझसे जुड़े हुए और बहुत देर से बैट करें तो अब यहां से ज सब्सक्राइब करके वेल का आइकन प्रेस कर लोग चलते हैं दूस्तों बात का लिए पहली team के बारे मीं तो मैंने पहली team बना करें रख्क हुई वह लाजिकर तीम है वह आपको समझ आ गई होगी पहले समझ आ गया हैं क्योंकि मुझे जो लगाता आप देखते उनको मेरा लोजिक पहले से समझ आ रहा है जो लोग नय हा रहे है चैनल पे पे तो उनको ये तो यह जो टीम है यह पहली लोजिकली टीम है जो आप समझ पा रहे हैं दोनों टीमों को जब हमने कंपेर किया तो एक चीज़ देखने को मिली कि संर्राइजर्स हैदराबाद की टीम थोड़ी वीक दिखी और इस्ट्रॉंग टीम दिखी आप लखनो सुपरजांस की जो टीम बहुत बड़ा टोटल ना बना पाए बहुत अच्छा इसकोर ना कर पाए तो उस तो कहीं न कहीं यहां पे तो इस तरह की टीम आप ट्राइए कर सकते हैं अगर लखनों की पहले बॉलिंग आती हो सकता चेज करते हुए यह दोनों प्लेयर्स के बीच बड़ी साज़ेदार हो जाए और हो क्या जाय कर चुके लास्ट जीजन आपने देखा पहले बैटिंग करके इन दोनों प्लेयर्स ने साथ 210 रन किये थे और कोई भी विकर नहीं दिया था पहले बैटिंग करके जो कि बहुत कमबार होता बाद में बैटिंग करके तो टीम में 10 विकर से चेज कर याद होगा ठीक है तो यह दोनों प्लेयर्स के बीच बड़ी साज़दारी हो सकती है जैसे फापडू प्लेजिस और विराट कोईली ने एक बड़ा स्कूर लगभग ओपनिंग से चेज गया वैसे यह भी कर सकते हैं तो इस तरह की टीम आप ट्राई कर सकते हैं लखना सु कायल मायर्स इतना तेज खेलते हैं कि यह दोस्तों 17-80 आराम से कर सकते हैं ठीक है इनके लिए मतलब बहुत सिंपल है वैटिंग अगर इनके बल्ले पर गेंद आ रही इनको अच्छी लग रही पिच अच्छी लग रही तो कायल मायर्स और मार्कबूट कैप्टन वाइस कै कायल मायर्स चेज करते हैं अच्छी इनिंग बड़ी इनिंग खेल गए तो इस तरह की टीम ग्रैंड लीक के लिए बहुत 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 हो सकती है रहें कर सकती है अगर लखनों की पहले बॉलिंग आती है और हाँ एक चांस यह भी बनता है इनको पहला ओबर दे देती है तीसरा ओपर दे देती है तो हो सकता उसमें स्विंग हो और सामने वाली टीम के ओपनर्स को लेके जाएं क्योंकि सामने बहुत तगड़े ओपनर्स नहीं है अफिशेक शर्मा है मैंग अगरवाल है उनका विकट कायल मैस ले सकते हैं तो एक उस पॉइंट आप व्यू से भ लखनों सुपर जायं चीन अगली टिम की बात करते हैं तो अगली टिम तो मैंने बना करते हैं वह आपको टबी ट्राइप करने जब लखनों की पहले बॉर्लिंग आए हैद्राबाद ने पहले बैटिंग करके अच्छा बड़ा टोटल कर लिया 200 प्लस का टोटल कर लिया ज मिले ठीक चेज करते हुए हो सकता हो को एंटेंट डिकाय काल मायस अच्छा करें बाकी प्लेयर्स अच्छा ना कर पाए लगना उस उपर जाएंस के तो कुछ इस तरह की टीम ग्रेंड लीक के लिए बहतर हो सकती है जिसमें हाइदरावाद की टीम पहले बैटिंग करते हुए अगर अच्छा करती है तो आपको ऐधन माकरम अच्छा करते दिखेंगे और यहाँ पे उम्रान मलीक अच्छा करते दिखेंगे ठीक है और उम्रान मलीक माली चेज करने के ल तो आपको टीम ट्राइब करना तीम बनाते समय थोड़ा ध्यान रखना है लखनौ की टीम थोड़ा इस्ट्रांग साइड हो सकती है और है थाइदरावाद की तो यह तो इस टीम में आप के लाहूर को ड्रॉप कर सकते हैं क्यों करके निएनास यहां से थोड़ा चैंजिंघंग करके दिखाता हूं कि यहां पर क्यों करना है क्यांना कोबिन मुल तो अब हमने दीख हैं यहां पर क्या सामने लाहन नहीं है क्योंकि अब रटके तो वो बिकट होगा केल राहूल का या कोइंटन डिकाग का या फिर दोनों होंगी या फिर कालमायस का ठीक है तो उनको डॉप करके यहां लिया है निकलस पुरन को दीपा कुड़ा का कुनल पांडिया को यह कुछ प्रफाम करें और उसके बाद केज़ करते हुए हो सकता अगर यह दोनों प्लेयर्स अच्छा करेंगे तो कम सेलेक्शन वाले प्लेयर्स है हमारी टीम एक तरफा रेंग करेगी अगर पहले बॉलिंग आती है हैधरावाद की तो इस तरह की टीम भी ट्राइक करें ना बाकी मैं यहां पर लिखे दे रहा हूं हाई डिसकी टीम होग होगी आप अपने डिसकी ट्राइक करना ठीक है आपको मैं बता रहा हूँ कोई ग्रेंड लीक की टीम के लाजिक्स इस तरह से पूरे यूटूब पे आपको नई शेयर करता है इसलिए पसंद आ रहे हैं तो जिसने भी लाइक नहीं क्या सिंपल क्लिक करना है लाइक कर दो और लाइक करो सभी लोग जिसने सब्सक्राइब नहीं किया और ग्रेंड लीक विन करना अभी आई पेल पड़ा हुआ है बहुत ज्यादा चार पांच ग्रेंड लीक में बिन कराऊंगा च्छे ग्रेंड लीक साथ तो सभी लोग यह जुड़ जाओ और पूरे आई पेल फा सबाब करें करें वाइस एक्रैकर को सब्सक्राइब इस तरह की टीम लिए बहुत बहुत हो सकती है ऑगली टीम प्रेंग आपको तोडी अलग थिके Sat 막iate stronger अगर यहां पर होता गया है अगर पहले बैटिंग करके यह दोनों प्लेस अच्छा कर जाते हैं लास्ट सीजन की तरह है लास्ट सीजन की तरह है क्योंकि पहले बैटिंग करके कोई दिकट नहीं दिया था और 210 रन किये थे तो वैसा अगर सीन होता है क्योंकि पॉसिबल हो सक है तो इस तरह की टीम बहुतर होगी ठीक है रेंक कर सकते है ठीक है रही छे तीम हो गए यह वाली आधाराft 4 5 6 यह वाली टीम है आपको तरव ट्राइ करनी है जब पहले बॉलigon करती है हैющ dużo राफ़ है और जब पहले बॉलिंग करती है लगनउ तो इस तरह की तीन तीम है और इन तीन तीम ओ को आपको छे टीम है कुट से कनवाट करने ना जो लास्ट की दो तीम है वो कोई टीम पहले बैटिंग करें कोई टीम बाद में बैटिंग करें उससे मतलब नहीं है लेकिन ये वाली जो टीम है अगर लखनो पहले बैटिंग करें तो केल राहूल के चलने के चांसे ज्यादा होते हैं और चेज करते हुए राहूल त्रिपार्थी अच्छा कर सकते है तो ये दोनों players राहूर तृपाथी केल राहूल इस match में perform कर सकते और इस तरह की team आप try कर लेना बहतर हो सकते है अगर लगनों पहले batting करें तो combination इस तरह का try कर सकते हैं जिसमें केल राहूल captain होंगे राहूल तृपाथी वाइस captain हैं इस तरह की team rank करने वाली होगी इन दोनों प्लेयर्स के चलने के चांसेश है ठीक है अब वाशिंग्टन सुंदर का विकट क्वेंटन डिकाक ले सकते हैं इस लाजिक पर भी आप टीम बना सकते हैं अगली जो टीम है उसमें आधन माकरम और रभी विश्णोई को आधन माकरम को इसलिए ट्राय गिया क्योंक तो यह तो यह बाली ट्इम हमारी बहतर हो सकती है एक टीम और आपको बना के दिखादा हूं उसमें मैंने क्या कहा है मैंने कहा है कि आप आदिल रशीद को ले लेना आदिल रशीद को मैं ले लेता हूं यहाँ ठीक है उम्रान मलिक फजल अफारूकी में एक मैं आदिल रशीद अगर खेलते तो उनको आदिल रशीद और रभी विश्णोई खास कर दोनों लेग स्पिन और यह जो प्लेयर है रभी विश्णोई यह लगातार अच्छा कर रहा है तो एक इस तरह का कॉमिनेशन भी बेश्ट हो सकता है बागे दोस्तों यहां पर जो मैंने आपके साथ टीम में शेयर करी ऐसा नहीं करना है आपको सारी टीमें कॉपी पेश्ट करके लगा देनी कौन सी टीम कब ट्राई करनी कौन सी टीम पहले बैटिंग करी तो यह तीन टीमें कौन सी टीम बाद में बैटिंग करी तो यह तीन टीमें मतलब सारी चीज़ें बताया हो, तो आपको सारी टीमें नहीं कोपीपश करके लगा देनी, एक लाजिक पर टीम बनाना है, कौनसी किसकी बालिंग आ रही, किसकी बैटिंग आ रही, फिर कौनसी टीमें बनाना है, आपने हर एक चीज समझ ली, ठीक है, सायद आपके समझ में अगर जिसके समझ में नहीं आया है वो कमेंट करके थोड़ा बता है तो मैं कोशिच करूँगा नेक्ट वीडियो में और भी बहतर करने के ठीक है तो आपको टीम खुश से बनाने है बाकि मेरी जो फाइनल टीम्स होंगी ग्रेंड लीग की छे टीम में म मैं अपने टेलिग्राम चैनल पर डाल देता हूं जो बेस्ट मुझे लगती है तो लिंक डिस्किप्शन में जिसने भी टेलिग्राम चैनल को जोइन नहीं किया जोइन कर लिजे अगर वीडियो आपको पसंद आई है अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना और क करके बताना क्या कमी है और क्या सुदार करने चाहिए कैसी लगी वीडियो इस तरह से आपको समझ आ रहा है नहीं आ रहा है ठीक है कर्मेंट करके बताना बाकी सभी लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब करने ना क्योंकि यह चैनल जो लोग नहीं आए यह चैनल आपको बहतर है इसको हुच कर सकते हैं तो सभी लोग जाके डिस्केप्शन में लिंक है फ़र्श कमेंट में पिन करा हुआ है वहां से बल्लेवाजी आपको डाउनलोड कर लो थैंक्यू